हाय एवरीवन, आप सभी की स्वागत करता हूं एक और न्यू वीडियो में। सो, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप अपना PF Claim status को आप किस तरीके से चेक कर सकते हैं अपना स्मार्टफोन से। आज की इस वीडियो में PF Claim status की कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में दिखाने वाला हूं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे भी आपको हेल्पफुल नॉलेज वीडियो मिलते रहे। इसके लिए आपको अपना फ़ोन पर कोई सा भी एक ब्राउज़र ओपन कर लेना है और ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको सर्च कर लेना है ये पासबुक। नेक्स्ट पेज इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आपको थोड़ा सा स्लाइड डाउन करना है और यहाँ पर पहला ही लिंक आपको देखने को मिल जाएगा E P F O member passbook, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट पेज इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कर्मचारी भविष्य निधि संगठन पीएफ का ऑफिशियल साइट है। इसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर अपना 12 डिजिट का यूएन नंबर इंटर करना है और यहाँ पर आपका यूएन नंबर की पासवर्ड इंटर करना है और इस कैप्चा को देखने के बाद सेम टू सेम यहाँ पर इंटर करना है। UAN number password captcha enter करने के बाद नेक्स्ट आपको साइन इन पर क्लिक करना है। पेज है यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग होगा तो आपको पाँच सेकंड वेट कर लेना है। वेट करने के बाद इंटरफेस आपको इस तरीके से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो पासबुक है पीएफ का यहाँ पर ओपन हो चुका है। आप आपको बारी आता है कि आप अपना PF Claim को किस तरीके से चेकआउट करोगे। इसके लिए आपको यहाँ पर थ्री डॉट देखने को मिल रहा है, इस थ्री लाइन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है क्लाइम्स, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा क्लाइम समरी। तो नेक्स्ट आपको नीचे स्लाइड डाउन करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा pending claims, settle claims, reject claims. आपने कब PF withdrawal करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया है, कौन सा फॉर्म सबमिट किया है, यहाँ पर आपको डिटेल्स देखने को मिल जाएगा।
और यहाँ पर आपको क्लेम आईडी या ट्रैकिंग आईडी देखने को मिल जाएगा।
और कब आपने PF withdrawal करने के लिए अप्लाई किया था, यहाँ पर आपको डेट देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और आपका कंपनी का जो मेंबर आईडी है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और आपने कौन सा फॉर्म अप्लाई किया है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा फॉर्म नंबर थर्टी वन। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कौन सा पारा आपने सिलेक्ट किया है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इन्होंने जो है इनलेस पारा सिलेक्ट किया है। और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आपका जो रिक्वेस्ट है कौन सा ऑफिस में गया है, पीएफ ऑफिस नेम यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, पीएफ ऑफिस नाम आपको देखने को मिल रहा है। तो ईपीएफ का ये जो अपडेट किया है काफ़ी अच्छा अपडेट किया है। यहाँ पर आपको पीएफ ऑफिस का नाम भी देखने को मिल जाएगा। और आपको देखने को मिल रहा है पेंडिंग क्लेम, यानी आपका जो क्लेम है अभी पेंडिंग में है। ये सेटल होने के बाद आपका जो क्लेम है यहाँ पर सेटल क्लेम ऑप्शन पर आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पर सेटल क्लाइम ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जितना भी क्लाइम्स है आपका सेटल हुआ है सारे क्लाइम्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। साथ में यहाँ पर आपको मेंबर आईडी देखने को मिल जाएगा, आप कौन सा फॉर्म, कौन सा पारा, कौन सा पारा सिलेक्ट किया है, कितना पैसा विड्रॉल हुआ है और कितना डेट को हुआ है, यहाँ पर आपको डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट अब बात करते हैं कि आपने क्लेम सबमिट किया है और आपका क्लेम जो है रिजेक्ट हो गया है, तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है रिजेक्टेड क्लेम। तो यहाँ पर रिजेक्टेड क्लेम्स पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर जितना भी क्लेम्स आपको रिजेक्ट हुआ है आपका यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इनका कोई भी क्लेम रिजेक्ट नहीं हुआ, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है no claim rejected yet. Rejected section में कोई भी क्लेम शो नहीं कर रहा है, इनका कोई भी क्लेम रिजेक्ट नहीं हुआ है। तो इस तरीके से आप जान सकते हैं कि आपका क्लेम पेंडिंग में है, ये आपकी क्लेम सेटल हो गया है या आपकी क्लेम रिजेक्टेड हुआ है। तो इस तरीके से आप अपना स्मार्टफोन की मदद से ही चेक कर सकते हैं। इसका प्रोसेस इस वीडियो में मैंने आपको बताया हूँ। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, आपका एक लाइक हमारी मेहनत की फल होता है। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक अपडेट के साथ।